कोलकाता के आरजिकल हस्पताल में लेडी डॉक्टर के साथ हुई दरंदगी के विरोध में टीमसी के राज सबास सांसद जवाहर सरकार ने रविवार को स्तीफा दे दिया है उन्होंने पार्टी सुप्रीमो ममताब एनरजी को पत्र लिखकर कहा कि मैंने अपना पद छोड़ने का फैसला लिया है जवाहर सरकार ने ममताब एनरजी को लिखे पत्र में कहा कि उन्हें उमीद थी कि आजिकर हस्पताल में हुई दरंदगी को लेकर वे तुरंत कोई सक्त कदम उठाएंगी वे पुरानी ममताब एनरजी की तरह इस पर एक्षन लेंगी लेकिन उन्होंने तुरंत कोई ठोस कदम नहीं उठाया कदम उठाया भी तो बहुत देर हो चुकी थी उन्होंने उमीद जताई की राज में जल्धी शांती बहाल होनी चाहिए और दोशियों को सक्त सजा मिलने चाहिए उन्होंने कहा आज कर अस्पताल में हुई भयानक घटना के बाद से पीड़ी थूँ और ममतब पेनरजी की पुराने शैली में अंदोलन कारे जुनियर डॉक्टर के साथ आपके सीधे हस्तशेप की उम्मीद कर रहा था लेकिन आसान नहीं हुआ जवाहर सरकार ने अपने पत्र में कहा है कि कुलकाता में हो रहा मौजूदा विरोध प्रदर्शन जिसने बंगाल को जग सरकार ने पाती में भरष्टचार का भी मुद्दा उठाया उन्होंने कहा कि पंचायत और नगर पालिकाव में स्थाने अस्तर के पाती निताओं ने भारी संपत्ति अर्जित की है जिससे बंगाल के लोगों को नुकसान हुआ है यह भी सच है कि दूसरे अन्य दलों के नि पतियों पर फलफुल रहा है और एक दिन ऐसा नहीं जाता जब मैं उसे क्रोनलोजी पर हमला ना करूं मैं बस कुछ चीजों को स्विकार नहीं कर सकता जिसमें ब्रश्टाचार प्रमुख है उन्होंने कहा कि यकीन मानिये जनता का ये गुस्सा कुछ खास लोगों और ब्रश मैडिकल कॉलेज की घटना पर एक महीने तक चुप देख रहा था और उमीद कर रहा था कि आप पुरानी ममताब एनरजी के स्टाइल में एक्शन लेंगी और अंदोलनकारी जुनियर डॉक्टरों के साथ सीधे बात करेंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ सरकार ने इस मामले में काफी देर में सथी दिखाई अगर सरकार भ्रश्ट डॉक्टरों के कॉक्स को तोड़ कर अनुचित करवाई करने वाले प्रशासनिक आधिकारियों पर एक्शन होता तो बंगाल में बहुत पहले ही समान एस्थिती बहाल हो जाती उन्होंने यह भी कहा कि मैं दोराता हूँ जब तक ममताव एनरजी और कोलकाता पुलिस आयुक्त विनित गोयल पत से सिफा नहीं देते स्वतंत्र और निश्पक्ष जात संभव नहीं है अपरात के 72 घंटों तक सीम और कोलकाता सीपी के कॉल रिकॉर्ड सारवजनिक किये जाने चाहिए उनकी बात चीत की जास की जाने चाहिए सच्चाई सामने लाने के लिए ममताब एनरजी और विनित गोयल का पॉलिग्राफ टेस्ट होना चाहिए न्याय के लिए अंदोलन जारी रहेगा आप इस वीडियो पे क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा जब तक देखते रहेए जन्हे टाइम्स